तो दोस्तों एसईओ के कोर्स में आज हम जानेंगे types of SEO. SEO के बेसिक्स अगर आप लोगों को अच्छे से क्लियर हो गए तो आप इस पूरे कोर्स को इतने आसानी से सीख लोगे और अच्छे से इंप्लीमेंट कर पाओगे। तो इसलिए कोई भी ऐसी चीज ना छूटे हमसे, इसलिए हम छोटी बड़ी हर चीज कवर कर रहे हैं। तो दोस्तों <clears throat> types of SEO क्या है, जैसे कि आप यहां पर देख सकते हो तीन टाइप्स हैं, white hat SEO, black hat SEO and grey hat SEO. तो ये तीन प्रकार के हैं। अब इनमें क्या होता है, इसके अंदर क्या किया जाता है, वो अब हम चल के समझते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहां पर what is white hat SEO. White hat SEO क्या होता है? तो दोस्तों ये जो टर्म है white hat, white hat SEO की, ये यूज करी जाती है जब हम एसईओ में स्ट्रेटजीज या टेक्निक्स अप्लाई करते हैं, <clears throat> वो मेथड्स अप्लाई करते हैं जो गूगल या दूसरे सर्च इंजन्स के द्वारा, उनके एल्गोरिथम के द्वारा, उनकी प्रोटोकॉल में होते हैं, मतलब विद इन उनकी जो लिमिटेशंस है, जो उनकी गाइडलाइंस है, उनको फॉलो करके हम जो भी एक्टिविटीज करते हैं, ऑन पेज हो या ऑफ पेज हो या टेक्निकल हो, तो वो सब कुछ आता है हमारे व्हाइट हैट एसईओ के अंदर। मतलब हम व्हाइट हैट तरीका यूज कर रहे हैं, बिल्कुल लीगल तरीका यूज कर रहे हैं, जेन्युइन तरीका यूज कर रहे हैं, ताकि अगर इस तरीके के थ्रू भले ही हो सकता है थोड़ा टाइम लगे हमारी रैंकिंग आने में, एफर्ट ज्यादा लगे, मगर अगर हम इस तरीके को फॉलो करेंगे और हमारी रैंकिंग अगर एक बार पहले पेज पे आ गई तो इतना आसान नहीं है उसको वापस जाना, क्योंकि हम बिल्कुल प्रॉपर तरीके से आए हैं, फिर उसको मेंटेन करना भी ईजी रहता है। तो व्हाइट हैट एसईओ का मतलब वो स्ट्रेटजीज, वो टेक्निक्स, मेथड यूज करना जो सर्च इंजन की गाइडलाइंस हैं उसकी लिमिट्स के अंदर रह के बिल्कुल लीगल तरीके से, इसलिए इसको व्हाइट हैट कहते हैं। अब कुछ ऐसी बातें, कुछ ऐसी टेक्निक्स जो व्हाइट हैट के अंदर यूज करी जाती हैं वो बता रहा हूँ। बाकी तो इस कोर्स के अंदर आप बहुत कुछ ऐसा सीखोगे, वो भी प्रैक्टिकली। तो सबसे पहले कि आपकी जैसे वेबसाइट मोबाइल फ्रेंडली हो, ठीक है, आप गूगल बिजनेस लिस्टिंग को अपना क्लेम करें ताकि आपका बिजनेस सर्च इंजन के ऊपर प्रॉपर दिखे गूगल के ऊपर। इम्प्रूव your user experience, ठीक है, आपके जो यूजर्स जब आपकी वेबसाइट में आए तो उनका एक्सपीरियंस बहुत अच्छा हो, ठीक है, ज़्यादा देर रुकते हैं वो, तो इसलिए यूजर एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा मैटर करता है। Improve page experience for search engines, तो जो हम आपको अभी इस कोर्स के अंदर ऑन पेज एक्टिविटीज़ और बहुत सारी चीज़ें सिखाएंगे, उससे आपका जो पेज एक्सपीरियंस है वो बेहतर होता है। इससे क्या सर्च इंजन्स को आपकी वेबसाइट समझने में, इंडेक्स करने में बहुत सारी चीज़ों में आसानी होती है। उसके अलावा यूनिक और क्वालिटी कंटेंट जो टॉप प्रायोरिटी है कि सर्च इंजन्स को क्वालिटी यूनिक कंटेंट अगर आप दोगे लोगों को पसंद आएगा तो आपको बहुत फायदा होने वाला है। उसके अलावा pay attention to on page optimization, तो ऑन पेज ऑप्टिमाइजेशन की जो भी गाइडलाइंस है जो आपकी वेबसाइट के ऊपर काम करा जाता है उसमें आपको बहुत अच्छे से ध्यान देना है, फोकस करना है, अच्छे से उसको कराना है। कई बार लोग जल्दबाजी में वेबसाइट का ऑन पेज तो सही करते नहीं है, ऑफ पेज एक्टिविटीज करते हैं और लॉन्ग टर्म में देखते हैं कि मेहनत के बावजूद भी, इतने एफर्ट्स के बाद भी रैंकिंग नहीं आ रही, या आ रही है तो वहां नहीं आ रही जहां आप चाहते हो। अगला है फास्ट वेबसाइट लोडिंग स्पीड। तो लोडिंग स्पीड तो आज की डेट में टॉप प्रायोरिटी है, because search engine को भी पता है, हर प्लेटफॉर्म को पता है कि अगर हम अपने यूजर को सेकंड्स के अंदर जो इन्फॉर्मेशन वो चाहता है नहीं प्रोवाइड कराएंगे तो वहाँ नहीं रुकने वाला। तो इसलिए ये भी एक टॉप प्रायोरिटी है। और ऐसी कई चीज़ें हैं जो व्हाइट हैट के अंदर आती हैं जिनको हम प्रैक्टिकली इस कोर्स में सिखाने वाले हैं। अब दोस्तों आगे समझते हैं, ये हो गया हमारा व्हाइट हैट SEO। अब हम आते हैं ब्लैक हैट SEO के ऊपर। तो दोस्तों हम सबको पता है आज की डेट में इतना आसान नहीं है, ठीक है, कि व्हाइट हैट के थ्रू और कोई आपका क्लाइंट ये सब इतना लंबा वेट भी नहीं करना चाहते हैं कि हम इतना वेट करें और फिर हमारी रैंकिंग आएगी नहीं आएगी। हर किसी को पेशेंस नहीं है, पैसा भी उतना नहीं लगाना चाहते, तो लोग ब्लैक हैट टेक्निक्स भी यूज़ करते हैं। और कई तो ऐसी इंडस्ट्री है जहाँ पर एसईओ काम नहीं करता, बट फिर भी लोग वहाँ पर black hat SEO technique use करके वहाँ से अपनी रैंकिंग लेकर आते हैं। बट सावधान हो जाइए अगर आप ये कोई भी तरीका यूज कर रहे हैं, जब तक तो सर्च इंजन की नज़र में नहीं आ रहा तब तक ठीक है, जैसे ही आया साइट गई, रैंकिंग गई, डोमेन ब्लैकलिस्ट होगा और कई सारी पेनल्टीज लग सकती हैं। तब ये डिपेंड करता है कि आपने कौन सी एक्टिविटी करी है, उसके ऊपर गूगल या दूसरे सर्च इंजन क्या पेनल्टी देंगे, ये सब चीज़ें मैटर करती हैं, ठीक है। तो पहले तो हम समझते हैं कि ब्लैक हैट SEO होता क्या है। तो ब्लैक हैट SEO वो प्रैक्टिस है जो सर्च इंजन की गाइडलाइंस के अगेंस्ट जाती है। पहली हमने बात करी व्हाइट हैट जो उस गाइडलाइंस के अंदर होती है, और दूसरी वो गाइडलाइंस, अब अगर हम अपने देश में रह रहे हैं उस देश के रूल एंड रेगुलेशंस लॉज बने हुए हैं, ठीक है। तो अगर मैं उनको फॉलो कर रहा हूँ तो मैं एक अच्छा नागरिक हूँ, अगर मैं उनको फॉलो नहीं कर रहा हूँ तो मैं कौन हूँ, मैं क्रिमिनल हो सकता हूँ, मैं गलत बंदा हो सकता हूँ, तो वो ब्लैक हैट के अंदर आता है। तो वहां पर हायर रैंकिंग लाने के लिए अनएथिकल टेक्टिक्स का, टेक्निक्स का यूज करा जाता है, ठीक है, और इसकी वजह से सर्च इंजन पेनल्टी देते हैं उस वेबसाइट को। अब तो गूगल और ज्यादा सख्त हो गया है, ठीक है। अब कुछ ब्लैक हैट SEO की टेक्निक्स के बारे में बात कर लेते हैं। अब यहाँ पर तो मैं आपको टेक्निक्स बता रहा हूँ, बट आगे आने वाले वीडियोस में इस कोर्स इस कोर्स के अंदर मैं आपको कई जो इंपॉर्टेंट टेक्निक्स हैं, जो टर्म्स हैं, टर्मिनोलॉजीज हैं, उनके ऊपर भी वीडियोस दूंगा, ताकि आप चीज़ों को बहुत डीप में समझो। आप एसईओ में उस लेवल पे आपकी नॉलेज हो कि अच्छे अच्छे को आप कॉम्पीट कर सको, एमएनसी के अंदर आप जॉब कर सको, अपने बिजनेस को एसईओ के थ्रू एकदम टॉप पे ले जा सको। <clears throat> तो कीवर्ड स्टफिंग, क्लॉकिंग, ये सब मैं आपको अभी नहीं सिखा रहा हूँ, अभी नहीं बताऊंगा, इनके ऊपर अलग से आपको डिटेल ट्यूटोरियल देंगे, क्योंकि कीवर्ड स्टफिंग अपने आप में ही एक टॉपिक है, ठीक है। ऐसे कई सारे यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो अपने आप में एक टॉपिक है। क्लॉकिंग के बाद sneaky redirects, poor quality content, link manipulation, जिसके अंदर लिंक अगर आप बाय कर रहे हो वो भी क्या कहते हैं गलत माना जाता है। Abusing structure data, rich snippets, कई तरीके के स्निपेट्स और स्ट्रक्चर्ड होते हैं जो मतलब बिल्कुल भी जो सर्च इंजन के द्वारा एक्सेप्ट नहीं करे जाते हैं, वो क्या होते हैं वो भी हम आपको आगे चल के बताएंगे। ब्लॉग, कमेंट स्पैम, कमेंट में लिंक्स डाल रहे हैं, चीज़ें कर रहे हैं, स्पैमिंग के अंदर आता है। Link farms, link wheels, link networks, ये भी इलीगल एक्टिविटीज में आता है, मतलब ब्लैक हैट एक्टिविटीज के अंदर आता है। उसके अलावा प्राइवेट ब्लॉग नेटवर्क्स क्या होते हैं, गेस्ट पोस्टिंग नेटवर्क क्या होते हैं, ये भी एक बहुत बड़ा जाल है, इसके बारे में हम आपको समझाएंगे। Bait and switch, sprints user generated spam, Google Chrome's paid links, content automation, doorway pages, hidden text and links, कि वेबसाइट में कंटेंट टेक्स्ट है बट वो दिख नहीं रहा है, सेम कलर का कर दिया है, ठीक है, तो ये भी एक ऐसे लिंक्स और ऐसी चीजें, ये भी गलत टेक्निक है। रिपोर्टिंग कॉम्पिटिटर्स, नेगेटिव एसईओ कर रहे हैं, अपने बैठ गए हैं और लोगों जो हमारे कॉम्पिटिटर्स हैं उनके खिलाफ बैठ के आ, क्या कहते हैं रिपोर्ट करे जा रहे हैं, उल्टा सीधा लिखे जा रहे हैं, और ये होता क्या है एक आधा बार, और किसी ने ये आदत ही बना ली है इस तरीके के काम करने की, तो इसको भी मॉनिटर करा जाता है सर्च इंजन के द्वारा। Article spinning, creating pages, sub domain, domain जिसमें कॉपीड कंटेंट होता है, ठीक है, तो वही कंटेंट कॉपी कर करके डाल रहे हैं वो चीज। उसके अलावा पेजेस जिसके अंदर मैलवेयर हो सकता है, ठीक है, उसमें वायरस हो सकता है, इस तरीके के अगर पेजेस हैं, चीजें हैं, तो उनको भी उसी ब्लैक हैट के अंदर माना जाता है। आगे बढ़ते हैं, समझते हैं what is grey hat SEO. अब दोस्तों Grey Hat SEO क्या है, ये कॉम्बिनेशन है एसईओ मेथड्स का जो गूगल ने बताया है। हम एग्जाम्पल गूगल का बार बार इसलिए ले रहे हैं because world में 90% से ज़्यादा सर्चेस गूगल के ऊपर ही होती हैं, तो लोग इसी को ही गाइडलाइंस को प्रायोरिटी मानते हैं। अगर आप इसकी गाइडलाइंस अच्छे से फॉलो कर लोगे तो अदर सर्च इंजन पर तो आपकी रैंकिंग आ ही जाएगी। तो वहां पर कॉम्बिनेशन होता है एसईओ मेथड्स का, जो जो गाइडलाइंस है उसको फॉलो करा जाता है व्हाइट हैट को, मगर साथ के साथ उन चीज़ों मेथड्स को भी यूज करा जाता है जो वॉयलेट करती हैं इन गाइडलाइंस को। तो मिक्स होता है, मतलब आप कर लो कि अब मैं आपको बताऊं मैक्सिमम कंपनीज सिर्फ वाइट हैट नहीं करती, ठीक है। ये होता है कि 80% वाइट हैट कर रहे हैं, 20% ब्लैक हैट कर रहे हैं, ठीक है, 90% वाइट हैट कर रहे हैं, 10% ब्लैक हैट कर रहे हैं, 70% कर रहे हैं, 30% कर रहे हैं, ऐसे करके, ठीक है। तो आप कहते हैं ना आटे में नमक है या नमक में आटा है, तो वही वाली बात हो जाती है। तो चीज़ों को बहुत सोच समझ के, वो भी जब आपको इतना एक्सपीरियंस हो जाएगा कि क्या चीज़ करी जा सकती है क्या नहीं, वो जब आप लर्निंग करोगे, चीज़ों को प्रैक्टिकल इंप्लीमेंट करोगे एसईओ के अंदर, उनके रिजल्ट देखोगे, तब जाके आप कहीं चीज़ों को सीख पाते हो।
फिर इसका एक एग्जांपल ले लो कि हम वाइट हैट में बहुत अच्छा क्वालिटी कंटेंट तो क्रिएट कर रहे हैं जो वाइट हैट के अंदर आता है, बट उस कंटेंट के लिए हम बैकलिंक्स बाय कर रहे हैं जो कि ब्लैक हैट के अंदर आता है। तो ये एक एग्जाम्पल है ग्रे हैट का। तो दोस्तों इस कोर्स को अच्छे से सीखिए और आगे चल के आपको बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मिलने वाले हैं। Thank you.